नमस्कार दोस्तों, हिंदी के शब्द रचना पर आधारित चलिए पचास महत्वपूर्ण प्रश्न और देखते हैं। तो पहला प्रश्न है, परा उपसर्ग का अर्थ है। सही उत्तर होगा दोस्तों इसका ऑप्शन बी, उल्टा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से संयुक्त वाक्य का चयन कीजिए। तो संयुक्त वाक्य है इसमें ऑप्शन सी, उसने खाना खाया और सो गया। अगला है, इनमें से क्या उपसर्ग नहीं है? तो ई का जो है वो उपसर्ग नहीं है, ऑप्शन डी सही होगा। अगला है, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण वाक्य को चिन्हित कीजिए। सही उत्तर है ऑप्शन सी, रात को कम खाना चाहिए। अगला है, राम आम खाता है में वाच्य का कौन सा रूप है? तो कृतवाच्य है, ऑप्शन ए सही होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में मिश्र वाक्य है। मेरे आते ही वर्षा होने लगी, ऑप्शन ए सही है। अगला प्रश्न है, पिता ने समझाया कि सदा सत्य बोलना चाहिए, यह वाक्य उदाहरण है। तो मिश्र वाक्य का उदाहरण है, ऑप्शन सी सही होगा इसका। अगला प्रश्न है, अत्याचार शब्द में उपसर्ग है। सही उत्तर होगा ऑप्शन सी, अति। अगला प्रश्न है, अज शब्द को स्त्रीवाचक बनने के लिए किस प्रत्यय का प्रयोग होगा? सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, सही उत्तर है ऑप्शन सी, आ। अगला प्रश्न है, जो कवि लोकप्रिय होता है उसका सम्मान सभी करते हैं, इस वाक्य का सरल वाक्य होगा। ऑप्शन बी, लोकप्रिय कवि का सम्मान सभी करते हैं। अगला प्रश्न है, आचार्यों ने कहा कि अहिंसा ही परम धर्म है, संरचना के आधार पर वाक्य के भेद बताएं। सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, मिश्र वाक्य। अगला प्रश्न है, शब्द किस भाषा की इकाई है? सही उत्तर है इसका ऑप्शन सी, स्वतंत्र एवं सार्थक इकाई है। अगला प्रश्न है, निश्चित अर्थ को प्रकट करने वाले वर्ण समूह को क्या कहते हैं? सही उत्तर है ऑप्शन डी, शब्द कहते हैं। अगला प्रश्न है, सामान्यतः शब्द के कितने प्रकार होते हैं? तो दो प्रकार होते हैं, सही उत्तर होगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, बनावट के आधार पर शब्दों के कितने भेद होते हैं? सही उत्तर है ऑप्शन ए, तीन भेद होते हैं। अगला प्रश्न है, उत्पत्ति के आधार पर शब्दों के भेद नहीं हैं। तो संज्ञा जो है वो आगत शब्द से संबंधित है। सही उत्तर है इसका ऑप्शन ए, विदेशी शब्द है। अगला प्रश्न है, शब्दांश कितने प्रकार के होते हैं? सही उत्तर है इसका ऑप्शन बी, दो प्रकार के होते हैं। अगला प्रश्न है, रचना के आधार पर रूढ़ शब्द नहीं है। सही उत्तर है ऑप्शन सी, विज्ञान। अगला है, योग रूढ़ शब्दों की पहचान करें। सही उत्तर है ऑप्शन सी, पीताम्बर। अगला है, विकल्प में दिए हुए शब्दों में से किस शब्द का तद्भवीकरण नहीं हुआ है? तो हॉस्पिटल का नहीं हुआ है, ऑप्शन डी सही है इसका। अगला प्रश्न है, कौन सा शब्द अरबी नहीं है? तो कमीना जो है वो अरबी नहीं है, ऑप्शन डी सही है। अगला है, कौन सा शब्द फारसी नहीं है? सही उत्तर है इसका ऑप्शन डी, हक। अगला प्रश्न है, तुर्की शब्द नहीं है। अजब, ऑप्शन डी सही है इसका। अगला है, शब्द शक्ति के प्रकार नहीं है। तत्सम, ऑप्शन बी सही है। अगला प्रश्न है, चार विकारी शब्द से संबंधित भेद नहीं है। समुच्चय बोधक, ऑप्शन डी सही होगा इसका। अगला प्रश्न है, जिन शब्दों कोई बदलाव नहीं आता, जिन शब्दों में कोई बदलाव नहीं आता वह है, तो अविकारी शब्द है, ऑप्शन बी सही होगा। अगला प्रश्न है, अर्जुन ने कर्ण को मारा में उद्देश्य की पहचान करें। सही उत्तर है ऑप्शन सी, अर्जुन ने। अगला प्रश्न है, मैंने उसे पीटा, इस वाक्य में विधेय की पहचान करें। सही उत्तर है ऑप्शन सी, उसे पीटा। अगला प्रश्न है, रचना के आधार पर वाक्य के भेद नहीं हैं। सही उत्तर है ऑप्शन डी, उद्देश्य। अगला प्रश्न है, वाक्य के कितने अंग होते हैं? उद्देश्य व विधेय, ऑप्शन सी। अगला है, जिस वाक्य में केवल एक ही उद्देश्य व केवल एक ही विधेय होता है वह है। सही उत्तर है ऑप्शन ए, सरल वाक्य और साधारण वाक्य। राकेश पढ़ता है, यह कैसा वाक्य है? तो साधारण वाक्य है, ऑप्शन ए सही होगा। अगला है, संयुक्त वाक्य को पहचानिए। वह सुबह गया और शाम को लौट आया, ऑप्शन डी सही होगा इसका। अगला प्रश्न है, यदि परिश्रम करोगे तो उत्तीर्ण हो जाओगे, किसका वाक्य है? सही उत्तर है ऑप्शन सी, मिश्रित मिश्र वाक्य है। अगला प्रश्न है, आश्रित उपवाक्य कितने प्रकार के होते हैं? तो तीन प्रकार के होते हैं, ऑप्शन सी सही है। आश्रित उपवाक्य से संबंधित नहीं है।
ऑप्शन डी सही होगा, इनमें से कोई नहीं। जब आश्रित उपवाक्य किसी संज्ञा अथवा सर्वनाम के स्थान पर आता है तब वह कौन सा उपवाक्य कहलाता है? संज्ञा उपवाक्य कहलाता है। ऑप्शन ए सही होगा इसका। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, मैंने दूध पिया किस प्रकार का वाक्य है? तो विधानवाचक, ऑप्शन ए सही होगा। अगला प्रश्न है, गौरव तुम बैठकर पढ़ो किस प्रकार, गौरव तुम बैठकर पढ़ो किस प्रकार का वाक्य है? तो आज्ञावाचक, ऑप्शन डी सही होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य निषेध निषेधवाचक नहीं है? मैंने दूध पिया, ऑप्शन ए सही होगा। विधानार्थक वाक्य किसे कहते हैं? सही उत्तर होगा इसका ऑप्शन सी, जिस वाक्य में किसी बात का होना पाया जाए। अगला प्रश्न है, इच्छा इच्छार्थक वाक्य किसे कहते हैं? तो अगला प्रश्न है, इच्छार्थक वाक्य किसे कहते हैं? जिस वाक्य से आशीष के भाव का बोध हो उसे इच्छार्थक वाक्य कहते हैं। ऑप्शन ए सही होगा। अगला प्रश्न है, अर्थानुसार वाक्य के भेद हैं। तो आठ भेद हैं, ऑप्शन सी सही होगा। अगला प्रश्न है, भगवान तुम्हें लंबी उम्र दे किस प्रकार का वाक्य है? इच्छार्थक वाक्य है, ऑप्शन बी सही होगा। अगला प्रश्न है, व्याकरणिक दृष्टि से भाषा की सबसे बड़ी इकाई है? तो वाक्य है, ऑप्शन बी सही होगा। अगला प्रश्न है, वाक्य में मुख्य आधार या वाक्य की आवश्यकताएं कौन मानी जाती हैं? ऑप्शन ए सही होगा, आकांक्षा, योग्यता, आसक्ति, पदक्रम। बढ़ते हैं अगले और अंतिम प्रश्न की ओर दोस्तों। हिंदी वाक्य में साधारणतः संरचना क्रम की प्रवृत्ति मिलती है। तो कर्ता, कर्म और क्रिया मिलती है, ऑप्शन बी सही होगा इसका। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप लोगों को यह वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।